So guys, हमने अपने पिछले वीडियो में देगा अदर Dynamic Memory Allocation क्या होता है Stack, heap, हमने काफी बड़ी-बड़ी discussions किये थे और इस वीडियो में मैं आप लोगो को बताऊँगा कि Dynamic Memory Allocation आप लोग किस किन functions की मजद से use कर सकते हैं, आप लोग किस तरह actual में Dynamic Memory Allocation कर सकते हैं तो मैं इस वीडियो को सबसे पहले start करना चाहूँगा Important Mark करके और मैं बहुत कम वीडियो उसको Important Mark करता हूँ उसलिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा important है क्योंकि इसमें implementation है Dynamic Memory Allocation का अब यहाँ पर हम एक integers को store कर सकता हूँ और यह मेरा कहां पर जाती है मेरी stack में Memory Allocate होती है किसी भी function के अंदर अगर मैं इस चीज़ को डालता हूँ तो होगा क्या कि उस function की जो stack है उसके अंदर यह variable बन जाएगा एक local variable और उसके बाद क्या होगा वो destroy हो जाएगा जैसे ही function return करेगा मैंने आप लोग को global and static variables के बारे में बता है तो और आप लोग को बता है था कि हमारा जो program होता है जो code होता है actual वो भी हमारी कुछ memory लेता है उसके बाद हमने यहाँ पर heap की बात की थी और heap में ही छुपी होई है पूरी dynamic memory heap ही होती है dynamic memory heap में allocation को ही कहते है dynamic memory allocation तो हम लोग ने बोला था कि dynamic memory allocation एक तरीका है जिसमें कि हम लोग एक data structure का size change कर सकते है runtime पर और हम लोग different तरह की memory different size की memory allocate कर सकते है runtime पर तो हम लोग ने देखा था कि जो memory assign होती है एक C program को typical architecture में वो code, static global variables, stack और heap इन चार तरह की होती है इन चार जो segments होते हैं उनमें दी जाती है assign की जाती है अब हम लोग यहां पर देखेंगे functions for dynamic memory allocation निल C programing में dynamic memory allocation के लिए हमें कौन-कौन से functions की ज़रूरत है अब dynamic memory allocation में क्या होता है जो हमारा heap segment होता है उसमें memory allocate होती है मैंने आप लोग को बताया था stack के बारे में, heap के बारे में code segment के बारे में और global और local variable के बारे में इससे पिछले के पिछले वीडियो में मैंने आप लोग को discuss करके सारा कुछ बता रहा है अगर आप लोगों ने c programming की playlist को access नहीं किया तो वो जरूर कर ले ना अगर किसी ने भी वो वीडियो मिस कर दिया है तो अब यहां पर dynamic memory allocation एकदम clear हो गया होगा सबको वो वीडियो देखने के बाद और ये वीडियो देखने के बाद आप लोग कर पाएंगे अग्चुल में dynamic memory allocation तो हमारे पस चार functions होते है इस task को इस पूरे task को यह जो हमारी heap होती है उसमें memory को allocate करने के लिए चार functions होते है एक होता है malloc, एक होता है calloc, एक होता है realloc, एक होता है free तो malloc, calloc, realloc and free यह चार functions होते है तो ये चार functions होते हैं हमारे पास Dynamic Memory Allocation के लिए तो मैं आपर लिख देता हूँ Dynamic Memory Allocation के लिए तो Dynamic Memory Allocation अभी सब लोग को समझ में आ गया होगा सही से अब हम लोग यहाँ पर वो चार functions एके करके देखेंगे जोगे Dynamic Memory Allocation करने में हमारी मदद करते हैं पहला function है malloc तो हम लोग यहाँ पर अब करेंगे क्या malloc को देखेंगे और malloc में हम लोग सबसे पहले यह देखेंगे कि हमारा target क्या है हम लोग अगर एक अपने basic target की बात करें तो हमारे पास यह है कि एक heap हमारे पास given है एक भंडार है heap का मतलब एक भंडार समझे लो memory का जो की हमको मिल सकती है जिसमें से memory हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे एक int star pointer बनाएंगे तो मैं यहाँ पर कहूंगा int star ptr और मैं चाहता हूँ कि यह int star ptr को required amount of memory in heap यानि कि जितनी memory मुझे heap के अंदर से चाहिए उतनी memory allocate करके मैं क्या कहूं कि pointer को point करा दूँ उस memory से यह काम करने के लिए malloc हमारे लिए बहुत ज़्यादा सहायक होता है अब यह काम किस तरह करता है वो मैं आपको code वगएरा लिख के बता दूँगा लेकिन अभी के लिए आप लोग सिफ सुनो मेरी बात को मुझे 100 bytes चाहिए तो मैं malloc को दे दूँगा 100 लेकिन actual में हम लोग क्या करते है size of operator का استعمال करते है यह सारे काम किस तरह करते हैं यह मैं आप लोग को visual studio code के अंदर ले जाके बताऊँगा अभी के लिए आप लोग यह समझ लोग यह reserve कर लेता है एक block of memory जितना हमने बोला इसको इतनी bytes हमको चाहिए हमको इतनी space चाहिए यह बोलेगा ok यह रहा आपका pointer जो की point करता है heap के अंदर इतनी space को ठीक है तो heap के अंदर point कर देगा वो मानलो मैंने 10 byte यहाँ पर request करी तो वो 10 byte यहाँ पर लेके heap में और उसका जो pointer कर लो जिस हिसाब से आपको memory को use करना है अब मानलो मुझे यहाँ पर integer array बनाना है एक integer dynamic array बनाना है तब मैं क्या करूँगा उसको int star में typecast कर लोगा मैं कहूँगा ठीक है भाई मुझे void pointer दे दो मैं int star की typecasting लगा दूँगा उसके पीछे और वो एक integer pointer बन जाएगा मेरा काम हो जाएगा उसी के साथ साथ यहाँ पर हम लोग देखेंगे इसके बाद typecasting के बाद कि अगर हमारी space insufficient है अब मानलो heap है हमारी मानलो n size की और आपने मानली memory n प्लस 1 size की अब उसको मना करना पड़ेगा योगी जब जगा नहीं है तो आपको कहां से देगा अगर किसी के पास 10 टॉफियां है आप उससे 11 टॉफियां मांग लो तो वो आपको एक और टॉफि कहां से लाके देगा तो आप लोग को करना क्या है यहाँ पर यह चेक करना है कि जो pointer आपको मिल रहा है return में कहीं वो null pointer तो नहीं है क्योंकि अगर वो null pointer है तो इसका सिर्फ एक मतलब है कि memory allocation नहीं हो पाया memory जो है हमारे पास जो space है वो insufficient पढ़ गई कहां heap के अंदर heap के अंदर memory insufficient हो गई heap के अंदर अब यहाँ पर जितनी भी values होती है memory की वो garbage values initialize हो जाती है तो यह भी हम लोग को एक point दिहान में रखना है syntax इसका कुछ ऐसा है कि अगर मैं आपर बनाओ एक int star ptr semicolon लगा दूँ फिर उसके बाद मैं लिखू ptr is equal to मैं कहूँगा ptr is equal to int star int star लिखने के बाद मैं लिखूँगा malloc और उसके बाद मान लो मैं आपर लिखूँगा 3 into size of int अब size of operator का क्यों इस्तेमाल किया मैंने डिरेक्टली यहाँ पर 4 क्यों ने लिख दिया है फिर 2 क्यों ने लिख दिया क्योंकि मुझे पता नहीं कि इस architecture में क्योंकि अगर मान लो मैं एक computer में run कर रहा हूँ अपने program को वहाँ पर int का size हो सकता है 2 byte किसी दूसरे computer में अपने दोस्त को मैंने वही program भेजा mail करा तो उसके में अगर size of int जो है वो कुछ और है तब problem create होगी issue create होगा इसलिए मैं चाहता हूँ size of का इस्तेमाल करके यहीं calculate कर लो malloc आपको दे देगा और उसके बद आपने आप पर typecasting करके बड़ी चतुराई के साथ PTR को इसको assign कर दिया तो यह था हमारा malloc हम लोग code में देखेंगे malloc किस तरह दिखता है लेकिन अभी के लिए हम लोग calloc को देखेंगे calloc भी जो different होता है वो मैं आप लोग को बता होगा यह n blocks reserve करता है memory के with the given amount of bytes तो आप लोग यहाँ पर बोले कि मुझे 10 integers चाहिए कुछ इस तरह आप लोग बोल सकते हैं या फिर मुझे 50 characters चाहिए तो आप इस तरह से input को दे सकते हैं तो यह क्या करेगा simply आप लोग को memory पकड़ा देगा कहाँ पर हमारे उसी भंडारे के अंदर क्या ना में उस भंडारे का heap हमारी जो heap की जो memory है जो की free to use memory है जो की publicly available जन हित में जारी memory है वो यहाँ पर कोई भी ले सकता है आप लोग ले सकते हैं इसमें से memory और उसको आप PTR को यहाँ पर क्या कर सकते हैं PTR के अंदर store कर सकते हैं उसके pointer को तो वो एक pointer आपको return करेगा कौन? Kellogg Kellogg आपको एक pointer return करेगा और उस pointer को फिराब typecasting वगरा करके इस्तिमाल कर लोगे यहाँ पर यह भी void pointer return करता है और जिस तरह हमने malloc में देखाता कि typecasting करनी पड़ती है यहाँ पर भी करनी पड़ती है तो आप लोग यहाँ पर बिलकुल malloc वाली बात को लागू करा दें और जिस तरह हम लोग malloc के अंदर यहाँ पर void pointer बनाते थे उसी तरह यहाँ पर void pointer को return करता है यहाँ पर एक difference वाली बात जो है वो यह है कि आपकी सारी allocated memory zero से initialize हो जाती है malloc में किस से होती थी garbage value से होती थी बहुत बड़ा difference और आप लोग इसको note down कर लो सब के सब कि जो हमारा malloc होता है वो allocated memory को initialize करा देता है garbage value से और जो calloc होता है वो zero से initialize करा देता है syntax की बात करूँ तो बिलकुल malloc के जैसा बस जब हम size of यहाँ पर size देते थे bytes में तब यहाँ पर हम दो number देते हैं तो कितने blocks चाहिए और कितने size k चाहिए यहाँ पर हम क्या करते थे थे यहाँ पर multiply कर देते हैं three multiple houses size of and करके जो total size in bytes था वो input लेता था malloc लेकिन malloc हमारा क्या करेगा malloc हमारा दो numbers को लेगा input में पहला लेगा कि kथने blocks चाहिए और वो blocks कितने size के हो तो यह 2 arguments है कितने blocks चाहिए वो blocks कितने size के हो कितने blocks चाहिए वो blocks कितने size के हो as simple as that एकदम simple है बस heap का इस्तिमाल हो रहा है यहाँ पर और हम लोग यहाँ पर pointer return करके उसको इस्तिमाल कर रहे हैं करके दिखाऊंगा आप लोग को visual studio code के अंदर आप लोग बिल्कुल tension मतले ना आपर PTR के अंदर dynamically allocate कर दी तो PTR आपको point कर रहा है मानलो इन 4 blocks से एक दो तीन चार अब मानलो आपको उसी program के अंदर जरूरत पढ़ती है 8 blocks की लेकिन आपको यह PTR की जरूरत नहीं है अब यानि कि आप इस PTR को ही overwrite करके वापस से allocate करना चाहते हैं memory एक बहुत बड़ा resource है मैंने आप लोग को पहले भी बताया है और memory को आप लोग waste नहीं करना चाहेंगे आप लोग memory को re-allocate अगर कर पाएं किसी तरीके से तो यह बहुत बढ़िया होगा तो dynamically allocated memory अगर insufficient है यानि कि मैंने पहले PTR बनाया एक चार ब्लोग का उसको इस्तिमाल कर लिया लेकिन मेरे अगले action के लिए तो यह मेरा action 1 था और मेरा यहाँ पर action 2 जो था मेरा उसके लिए मुझे जो pointer है उसमें थोड़े से और blocks चाहिए थे तो मैं क्या करूँ का re-alloc का इस्तिमाल करूँगा यह भी आपको करके दिखाऊंगा और हम लोग change कर सकते है size of previously allocated memory using re-alloc function तो यह re-alloc का काम होता है simple सा कि जो पुराना pointer है उसको लेगा और नया pointer return करेगा नए size के साथ as simple as that बिल्कुल simple है syntax की बात करें तो ptr is equal to जो हमारा int star, char star जिस भी तरह का pointer है वो re-alloc पुराना pointer और उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे new size in bytes कर देंगे तो नया size हम दे देंगे उसको बोलेंगे भाई अब हमें इतना size चाहिए पहले तुमने पहले जो ptr था उसमें 36 bytes थे यार अब मुझे 4 और bytes की ज़रूरत है मुझे 40 bytes allocate करके वापस से return करो point है तो इस तरह हम लोग इस्तिमाल कर सकते हैं re-alloc को आशा करता हूँ एकदम clear हो गया हो अगवा सब को मुझे comment में आप लोग बता दिया करो और आप लोग like करते हो पता चलता जाता है कि आप लोग समझ में आ रहा है और मुझे comment करके आप लोग specifically बता होगे कि मुझे समझ में आ रहा है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और कोई भी ची समझ में नहीं आ रही है तो वो भी kindly मुझे जरूर से बताए तो हमने यह आपर देखा था कि किस तरह हम लोग memory allocate करेंगे free जो होता है वो क्या करता है free कर देता है आपकी allocated memory को तो अगर आप लोग को नहीं कोई PTR नाम का pointer बनाया है और उसके बाद आपने कोई इस तरह ने लिख दिया PTR is equal to int star malloc और उसके बाद आपने लिख दिया 3 into size of 3 into size of int ठीक है मैंने आपका size of int थोड़ा वैसा लिखा है समझ जाना आप लोग तो क्या होगा PTR में 3 integers मेरे हैं मैं PTR को point करा रहा हूँ एक ऐसे memory block को जहां पर मैं 3 integers को store कर सकता हूँ pointer arithmetic का इस्तिमाल करके मुझे अब नहीं चाहिए मेरा काम हो चुका है तो मैं क्या करूँगा उस memory को पकड़ के नहीं बैठा रहूँगा मैं उसको free कर दूँगा उसको मैं free कर दूँगा और यहाँ पर क्या होगा free function की मदस से मैं free कर दूँगा अब आप लोग अगर जिम वगरा में जाते हैं आप treadmill पर दॉड रहे हैं और या फिर आप dumbbell उठा रहे हैं एक बार आपने dumbbell से exercise कर ली तो आप dumbbell को free कर देते हैं कि भाई अब दूसरा इंसान यूज करे मेरा काम हो चुका है तब क्या होता है फिर कोई दूसरा आदमी उसी dumbbell को इस्तेमाल कर लेता है तो आप लोग dumbbell को पकड़के नहीं रखते हैं जब तक कि आप लोग कोई काम ना कर रहे हों आप लोग यहाँ पर dumbbell को free कर देते हैं उसी तरह आप लोग free function की मदस से memory को free कर देते हैं अब मुझे ये memory नहीं चाहिए यानि कि अब इस memory का उपियो कोई और कर सकता है अब यहाँ पर free हो जाती है memory और हमारा syntax से एकदम simple सा है एकदम damn simple हमारा जो concept है ये free का उतना ही इसका simple syntax भी है syntax में आप लोग को simply free लिखना है और free करके pointer दे देना है उसके अंदर और होगा क्या कि ये free कर देगा memory को जो वो pointer hold करके बैठा था mention करना चाहूँगा जितने भी syntax मैंने लिखे है वापर semicolon जरूर से आएगा तो अगर मैंने यहाँ पर semicolon नहीं लगाए तो यहाँ भी semicolon आएगा और उसी तरह हमारा malloc के अंदर भी semicolon आएगा तो यह सारी चीज़े हम लोग code के अंदर लिखेंगे तो थोड़ा ज़ादा मज़ा आएगा तो हम लोग dynamic memory allocation का किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं ये तो आप लोगों ने वीज और studio code में जाने से पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने सी programming के इस playlist को access नहीं किया तो kindly कर लें क्योंकि मेरे पास बीच-बीच में काफी comments आते हैं कि आपने forloom बता दिया ये नहीं बता है मैं चाहता हूँ सब लोग इसको देखें playlist को सब लोग bookmark करें नए tab में खोलके अभी के अभी आप इस playlist को bookmark करें बहुत जादा important है ये आप लोगों के लिए अगर आप लोग इस course को अच्छे से और इस course से जादा से जादा सीखना चाहते है तो अब हमें आ जाओंगा यहाँ पर अपनी IDE के अंदर और यहाँ पर IDE के अंदर tutorial47.c की नाम से एक file बनाऊँगा तो मैं आप लिख देदा हूँ tutorial47.c और यहाँ पर अपना user snippet जो मैंने बनाया हुआ है mean2 का वो ले आता हूँ user snippet मैंने आप लोग को पिछले वीडियो में बताया है आप लोग यह type भी कर सकते हैं अगर आप लोग यह shortcut बनाना नहीं जानते हैं तो और by any chance अगर आप लोग उने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं वैसे ऐसा करना नहीं चाहिए आपको अब हम लोग यहां पर करेंगे का dynamic memory allocation का इस्तिमाल करेंगे यहां पर एक बहुत important बात सबसे पहले आप लोग को बताना चाहूँगा वो यह है कि जो dynamic memory allocation करने की फंक्शन मैंने आप लोग को बताया है वो stdlib.h के अंदर आते हैं अब मैं यहां पर आप लोग को सबसे पहले malloc का usage बताऊँगा तो मैं use of malloc यहां पर लिख देता हूँ और यहां पर मैं करूँगा क्या एक int star ptr बनाऊँगा int star ptr बनाऊँगा और उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा इसमें dynamically memory को allocate करूँगा तो मैं यहां पर लिख दूँगा ptr is equal to लिखूँगा int star यानि की int star में मैं typecast करूँगा लिखूँगा malloc और उसके बाद लिख दूँगा 10 multiply by size of int इससे होगा क्या मेरा 10 size का क्या बन जाएगा एक array बन जाएगा एक dynamic array बन जाएगा programs कभी भी कोई भी बड़ा program लिख रहे हैं आप छोटा program लिख रहे हैं और फिर कोई भी exercise solve भी क्यों ना कर रहे हो मैं चाहता हूँ कि आप लोग program को run करके जरूर देखें उससे होता क्या है program को run करने से program को run करने से confidence मिलता है कोई error नहीं आया अभी तक और अगर कोई error नहीं आया अभी तक इसका मतलब सारी की सारी चीज़े एकदम अच्छी तरह चल रहे हैं उसी के साथा आप right click करके format document करेंगे तो यहां पर सारी spaces वगएरा अच्छे से या आप लोग को beautify करके देदेगा program ये भी मैं recommend करता हूँ उसी के साथ साथ अब हम लोग यहां पर देखेंगे किस तरह हम लोग for loop लगा कर यहां पर क्या कर सकते हैं इसको हम अराम से traverse कर सकते हैं user से input ले सकते हैं और फिर print कर सकते हैं values को तो मैं यहां पर क्या करूँगा less than 10 कर दूँगा 10 से अच्छा मैं 3 लिखता हूँ यहां पर ताकि मैं अच्छे तरह आप लोग उसको demonstrate कर सको तो छोटा सा मैंने यहां पर integer array बनाया है और मैं यहां पर scanf लिखूँगा और scanf लिखकर मैं यहां पर लिखूँगा percentage d और यहां पर m% क्या लिखूँगा m% लिखूँगा ptr i क्योंकि यह मैंने array बनाया है अब ptr i का क्या मतलब है ptr i का मतलब कुछ नहीं है star ptr plus i यानि कि value at pointer plus i बनी कि आपको pointer arithmetic वाली वीटिव में बताया था अभी के लिए आप लोगे समझ लो dynamically allocated array को हम कुछ इस तरह यहां पर ऐसे लिख सकते हैं और value हम ले सकते हैं तो यहां printf अगर मैं यहां पर लिखूँगा enter the value number यहां पर आ जाएगा मेरा i of this array of this array और मैं यहां पर क्या लिखूँगा यह लिखने के बाद मैं यहां पर i मैं लिख दूँगा control इससे save करूँगा अब क्या होगा यह कि करके मैं values को input कराता जाओंगा कराता जाओंगा मालो 1 2 3 1 2 3 मैंने दे दिया array के अंदर अब मैं अगर इसको print करा हूँ array को dynamically allocated array को तो मैं यहां पर क्या लिखूँगा the value of percentage at मैं आपर लिखता हूँ value at percentage of this array is यहां पर मैं लिख दूँगा ptri ptr कुछ नहीं है एक array की तर आप लोग इसको use करें बस यह है कि dynamically allocate किया गया है और यहां पर scan app को हटाई देता हूँ control इससे save किया run किया तो मैं आपर एक क्वाम करूँगा इस पर 5 6 और 7 दूँगा और उसके बाद देखो यहां पर मैंने ptri को print सभी से किया कि नहीं तो मैं यहां पर percentage d नहीं लिखा तो मैं इसको ठीक करता हूँ वापस से run करता हूँ 5 6 7 यहां पर 5 6 7 मेरा print हो गया अगर मैं इसको यहां पर 4 कर दूँ और save करूँ प्रिंट होगी क्योंकि मैंने array बनाया है 3 size का तो मैं 4 यहां पर कैसे लिख सकता हूँ तो यह सिर्फ एक हलका सा टेस्ट आप लोग को देना चाहता था कि अगर आप लोग बाहर जाते हैं तो क्या होता है तो इसी तरह आप लोग बड़े-बड़े arrays बना सकते हैं और यहां पर उसी तरह आप लोग क्या कर सकते हैं यहां पर printf की मतलब से enter the size of the array you want to create कुछ ऐसा भी कर सकते हैं कि आप कितने size का array बनाना चाहते हैं उससे होगा क्या उससे अब आप लोग यहां पर अराम से लिख सकते हैं कि आप कितने size का array बनाएंगे backslash n अगर मैं आप लगाऊ और उसके बाद scanf का इस्तिमाल करते हुए मैं आप एक i भी बना देता हूँ variable int i लिख देता हूँ और उसके बाद अब मैं आप लिखूँगा one to less करूँगा %dm % i कर दूँगा m % i और यहां पर मैं i लिख दूँगा यहां पर मैं i नहीं लिखना चाहिए था मैंने n लिखना चाहिए था यह i मैं अल्री इस्तिमाल कर रहा हूँ ठीक है मैं n लिख दूँगा और यहां पर भी मैं क्या करूँगा n लिख hitting और यहां पर भी मैं क्या करूँगा n लिख terr downs तो अगर őल आट की value कर मैं 4 रखंहू इस बार तो मैंने क्या किया यह यह मैं आप लोग को क्यूँ बता रहा हूँ की जो memory है वो runtime पे allocate होती है तो 4 लिखा तो 4 size का array बन गया अगर यहाँ पर मार लो मैं 10 भी लिख देता हूँ जो कि एक बहुत बड़ा number है इस array के लिए लेकिन सिर्फ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ मैं एक काम करूँगा 9 से start करता हूँ उल्टा जाऊँगा 9 8 7 6 5 4 3 2 1 औ कर सकते था अब यहाँ पर कैलोग की मदस्य अगर मैं करता तो मैं एन कॉमा लिखूँगा तो मैं आपर एक काम करता हूँ यूज ऑफ मैंने मैलोग लिखा है इसको कॉपी करूँगा कमेंट आउट करूँगा और इसके बाद नीचे आ जाऊँगा और यहाँ पर यूज ऑ रन करूँगा आप लोग देखो यहाँ पर मैं 3 लिखता हूँ 1,2,3 लिखता हूँ और मैं प्रेंट कर पा रहा हूँ 1,2,3 जिस तरह मैं मैलोग की मदस्य कर दा था कैलोग भी मैंने उसी तरह यूज किया एक चीज यहाँ आप लोग को दिखाना चाओगा कि अगर मैं मैं आपर simply 4 लिखोंगा तो यह मैं मुझे से बपूझेख़गा कि enter size of the array you want to create तब मैं आपर 4 लिखताहूगा तो मैं इसको आपर से ран करताहáis स्को मैं फिर रन करूँगा वपस से THIS करन करताह cooperative तो मैं आपर यह मुझते पूछेगा कि enter the size of the area you want to create तो मैं आपर 4 लिखाँगा मेरा code runner for some reason hang कर रहा है तो मैं आपर करूँगा क्या कि इसको delete ही का देता हूँ इसको cancel कर देता हूँ program को तो कभी-कभी code runner क्या करता है hang हो जाता है for some reason anyways तो मैंने इस program को run किया वाफस से और यह मुझते पूछेगा कि enter the size of the area you want to create तो जैसे ही मुझते पूछेगा enter the size of the area you want to create मैं आपर 4 लिखता हूँ अगर तो इसने सारी के सारी memory locations जोती है उनको 0 से initialize कर दिया यह एक extra overhead होता है callock में इसलिए अगर आप लोगों को जो memory है location है हमारी उनको 0 से initialize नहीं करवाना है तब आप लोग का इस्तिमाल ना करें च्योंकि अगर आप लोग का इस्तिमाल करेंगे तब होगा क्या कि आप लोग का इस्तिमाल करके सारी के सारी जो values जो 0 से initialize कर देंगे और 0 से initialize करना एक extra overhead होता है एक extra मेहनत होती है और extra आप कुछ नहीं करना चाहेंगे या आपकी program में inefficiency को add करेगा कोई भी चीज अगर आप extra करेंगे अपने program में तो यह चीज आप लोग को द्यान में रखनी है यह एक बात हो गई तो यहापर मैं input जो ले रहा था हो लेता रहूँगा और आप लोग इस तरह कैलोग का इस्तिमाल कर सकते हैं अब हम लोग बात करेंगे realloc की तो मैं आपर करूँगा कि इसको copy करूँगा और comment आउट करूँगा और नीचे यहापर realloc का इस्तिमाल करके आप लोग को दिखाँगा तो मैं आपर लिखूँगा use of realloc और यहाँ पर enter the size of the new array लिखूँगा तो आप लोग नए array का size जो हैं आपर दे सकते हैं और उसी के हिसाब से आप लोग printing कर सकते हैं अब मैं आपर करूँगा क्या जो मैं पहले ऐलोकेट कर रहा था memory अपनी calokay की मदश से उसको मैं वापस से ले आऊंगा और मैं आपर जैसे ही मैने calokay मदश से अब मेमरी को ऐलोकेट किया मैं करूँगा क्या realloc की मदश से एक नया मैं N की value को input करके वापस से print करवाँगा अपने array की values और मैं यहाँ पर क्या करूँगा input नहीं लोगा सिर्फ print करवाँगा array की values तो यहाँ पर होगा क्या कि जो मेरा array है उसका size बढ़ जाएगा तो मैं एक काम करता हूँ input भी ले लेता हूँ उससे हुआ कि एक अच्छी understanding हैगी आप लोगों को तो कैलोग की जगा मैं realloc का इस्तेमाल करूँगा और अगर आप लोग याद करें realloc के syntax को तो वो क्या था रिया लोग के अंदर एक तो ptr आता था हमारा पुराना ptr जो था वो आता था तो मैं आप लिख देता हूँ ptr और उसके बाद नया size आता था तो मैं लिख दूँगा n into size of int तो नया size आजाए याँ पर मैं मैं आपर कर किया रहा हूँ kalloc की मदद से मैंने आपर एक ptr के अंदर क्या किया एक n size का array बनाया n किसने input किया user ने scanf की मदद से input किया और जितना भी number उसने input किया उतने array का मैंने उतने size का मैंने array मना लिया kalloc की मदद से उसके बाद मैंने उस array को बोला user से कि भाई भरो मुझे बताओ क्या values इसमें डालनी है उसकी बाद मैंने उसको print करा दिया अब मैं चाहता हूँ कि वो array के size को मैं थोड़ा बढ़ा दूँ या कम कर दूँ तो मैं realloc का use करूँगा मैं कहूँगा कि enter the size of the new array you want to create उस नए array का size बताओ जो आप बनाना चाहते हो और scanf की मज़से मैं input ले लूँगा इनको वापस से फिर realloc की मज़से में memory को reallocate करूँगा और जो काम मैं पहले कर रहा था यानि कि user से input लेना उन values को और user की screen में display करना ये दोनों काम मैं करवाऊंगा तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या भी इसको run करूँगा simply और run करने के बाद ही compile हो कर रन हो जाएगा मारलो मैं 4 size का रहे बनाता हूँ मैंने गलत जग़ा input लिए यहाँ click करके करना चाहिए था 4 और मैं 1,2,3,4 value रखता हूँ simple सी अब मारलो मैं इस 4 size को 9 करना चाहता हूँ या फिर 9 की जग़ा 2 कर देता हूँ तब मैं क्या करूँगा 1 और यहाँ पर 2 तो मैंने यहाँ पर क्या किया size को dynamically change कर दिया पहले 4 का था अब 2 को कर दिया तो अगर यह पहले 4 का था तो मैंने 2 का करा तो मैं 4 से 6 भी कर सकता तो यह भी आप लोग को दिखा दिता हूँ तो 1,2,3,4 लिखा फिर 6 करके 1,2,3,4,5,6 कर दिया तो जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पर देखा पहले array का size था 4 फिर मैंने उसको dynamically फिर से allocate करके उस 4 को 6 कर दिया यहीं कि मैंने बोला कि मुझे थोड़ा सा और मुझे space दे दो मुझे थोड़ी space और चाहिए मुझे पहले जरूरत थी 4 size के array की लेकिन अब मुझे 6 size के array की जरूरत है तो मुझे 2 जो memory location है integer के वो बढ़ा के मुझे दे दो मुझे 2 और blocks दे दो integer size के ताकि मैं उसमें अपने 2 integers को रख पाऊ यह काम बिना dynamic memory allocation के नहीं हो पाता था अगर आपको याद हो हम array बनाते थे कहते थे कि भाई अगर 4 का size चाहिए तो 10 का बना दो good enough array बना दो लेकिन यह करना efficient नहीं होता है इसलिए dynamic memory allocation का इस्तेमाल करते हैं अब यहाँ पर जैसे प्रोग्राम चलता जा रहा है आगे होगा क्या यहाँ पर जो मेरा realloc function है उसने जो memory store करा के रखी हुई है जो memory reserve करा के रखी हुई है pointer में वो तो वहीं के वहीं है इसलिए मैं free PTR कर दूँगा तो free PTR करने से क्या होगा वो memory free हो जाएगी वो memory खाली हो जाएगी वो memory में से सारा का सारा जो हमने आपर assign किया हुआ था allocate किया हुआ था वो अब free to use हो जाएगा यानि कि उस heap के अंदर memory को और इस्तिमाल किया जा सकता है वो memory free हो चुकी है अब यहां बर तो program exit होने से पहले मैंने free लिखा है लेकिन अगर program के बीचो बीच आप कुछ कर रहे हैं dynamically create कर रहे है array को और उसके बाद आप लोग एक नया array बना रहे हैं तो आप पुराना जो use हो चुकी है memory उसको free करा दे ये एक अच्छी practice होती है आपको एक quiz देना चाहूँगा यहां पर quiz यह है कि आप लोगों को free का इस्तिमाल करके मुझे दिखाना है आप लोग को यह दिखाना है कि free को आप लोग किस तरह efficiently इस्तिमाल कर सकते हैं यहां पर मैंने आप लोग को free use करके दिखाया लेकिन लेकिन यहां पर मैंने free use करके आप लोग को दिखाया program end होने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप बीचो बीच program के free use करें और यह दिखाये मुझे कि किस तरह आपने एक array बना कर उससे काम लेकर free कर दी memory और आप आगे बढ़ गए अपने program में यह मैं आप लोगों को quiz देना चाहता हूँ आप लोग फिर से सुने मैंने क्या बोला था पीछे करके अगर आप लोगों ने quiz को सही से नहीं सुना है लेकिन यहां पर सारे के सारे लोग इस quiz को जरूर solve करें यह मैं चाहता हूँ सुबस मैं आशा करता हूँ कि समझ में आयोंगी चीजे आप लोगों को कैलोग मैलोग रियलोग किस तरह यूज करना है और आप लोग quiz भी यहां पर मैंने जो दी है मैं चाहता हूँ आप लोग ने मुझे Facebook, Instagram पर follow नहीं करा है तो आप लोग जाकर कर ले follow उसी के साथ साथ अगर आप लोग लाइक करेंगे इस वीडियो को तो मुझे काफी अच्छा लगता है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक भी कर दें और मुझे अपने questions बताएं कमेंट करके कोई भी चीज अगर आप लोग को जाननी है सही से आप लोग मुझे बताएं नीचे कमेंट में जरूर से और कोई भी further reading वगरा रहीगी तो मैं आप लोग को जरूर से दे दूगा So guys अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो का लाइक करना मत भूलना Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time